हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों को shiksha4naukari में। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं कि यूटेट उत्तराखंड के लिए आंसर की आउट हो चुकी है। utet 2023 के लिए Official Answer Key आ चुकी है। वेबसाइट से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। पेपर वन एंड पेपर टू दोनों के लिए ये आंसर की आ चुकी है भाई। और यहाँ पर एक डिटेल नोटिफिकेशन भी आया कि कैसे आप प्रत्यावेदन कर सकते हैं, वो सारा प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूँ मैं आप लोगों को। सबसे पहले देख लेते हैं कि भाई पेपर वन और पेपर टू की जो आंसर की आई है ये आप लोगों के सामने है। इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। जो वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट U B S C dot U K dot G O V dot in, यहाँ आप चेक करोगे तो ऊपर ही सबसे नोटिफिकेशन दिया गया है। यहाँ पर आंसर की यूटेट वन, आंसर की यूटेट टू और नोटिफिकेशन एंड प्रत्यावेदन। तो आपको पहले अपने आंसर की मैच करनी है, आंसर की मिलानी है, और अगर आपको कहीं लगता है ऐसा कि आपका क्वेश्चन सही है और आंसर गलत दिया गया है तो आप उस पर प्रत्यावेदन कर सकते हैं। उत्तराखंड पात्रता परीक्षा प्रथम एवं द्वितीय 2023 दोनों के लिए कर सकते हैं। 5 अक्टूबर को ये आंसर की आ गई थी भाई। जिन लोगों ने भी चेक नहीं करी है अभी तक, जाकर चेक कर लेना। लिंक मैं टेलीग्राम पर भी डाल दूंगा यूटेट वन एंड यूटेट टू का। तो आंसर की के लिए वेबसाइट आप लोगों के सामने लिखी गई है, ज़रूर जाकर चेक कर लेना। और मैं डायरेक्ट आपको टेलीग्राम पर भी ये चीज़ डाल दूंगा जो आंसर की है, तो आप टेलीग्राम कनेक्ट कर लेना shiksha4naukari का। साथ साथ आप वेबसाइट से भी कनेक्ट कर सकते हैं W W dot U R L dot shiksha4naukari dot com. प्रत्यावेदन करने के लिए भाई आपको एक फॉर्म दिया गया है, वेबसाइट पर जाकर आप फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, मैं भी आपको दिखा दूंगा। और वहाँ पर आप फॉर्म फिल करके 19 अक्टूबर तक इस फॉर्म को आप मेल कर सकते हैं 5 बजे तक। उसके बाद कोई भी फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। और जितने भी क्वेश्चन आपको लगते हैं ये है फॉर्म जो आप उत्तर कुंजी का प्रत्यावेदन कर सकते हैं। परीक्षा की तिथि जो आपकी हुई थी 29 ऑफ सितंबर, इसमें फिल है। परीक्षा का नाम डाल देंगे, यूटेट पेपर वन के लिए कर रहे हैं, पेपर टू के लिए कर रहे हैं, अपना अनुक्रमांक डाल देंगे, नाम डाल देंगे और जो भी आपका एड्रेस है वो मेंशन कर देंगे। साथ ही साथ आपका कौन सा सेट है वो यहाँ पर मेंशन करेंगे। साथ में जो जिस सब्जेक्ट के लिए सीडीपी के लिए कर रहे हैं सीडीपी के लिए, हिंदी के लिए कर रहे हैं हिंदी के लिए मेंशन कर दोगे। प्रश्न की संख्या जिस पर आपको आपत्ति करनी है वो मेंशन कर दोगे, और जो आंसर आयोग द्वारा दिया गया है वो इस वाले कॉलम में मेंशन कर दोगे, और जो आपका आंसर है वो इस कॉलम में मेंशन कर दोगे। साथ साथ आपको एक्सप्लेनेशन भी देनी पड़ेगी, किसी भी बुक से आपको ऑथेंटिक एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी कि हाँ ये आप आयोग का आंसर है और ये राइट आंसर है बुक के अकॉर्डिंग। तो आप ये चीज़ें शेयर करेंगे तभी जाकर आपका प्रत्यावेदन स्वीकार किया जाएगा और उसी के बिहाफ पर ही आपको जो है मार्क्स, बोनस मार्क्स दिए जाएंगे। मैक्सिमम देखा जाता है कि भाई यूटेट की जब भी आंसर की आती है तो इसके बाद एक रिवाइज्ड आंसर की ज़रूर जारी होती है, तो इस बात को ध्यान देना। अभी ये पहली Official Answer Key है, इसके बाद डेफिनेटली आपको रिवाइज्ड आंसर की देखने के लिए ज़रूर मिलेगी, क्योंकि बच्चे प्रत्यावेदन करते हैं उसी के बिहाफ पर रिवाइज्ड आंसर की आती ही आती है। तो ये एक छोटी सी डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन थी। सो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी भाई रिगार्डिंग यूटेट उत्तराखंड 2023। कितने आप लोगों के आंसर सही हुए कमेंट कर सकते हैं आप, और कैसा आप लोगों का पेपर गया paper one and paper two comment करके ज़रूर बताना। और प्रत्यावेदन के लिए आपको ऐसा लगता है कि कोई क्वेश्चन प्रत्यावेदन के लिए जा रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसको हम एक्सप्लेनेशन के साथ में चेकआउट कर लेंगे। तो thank you for watching this video.